GDC 2023 application link activate हो चुका है दोस्तों। How to fill form step wise हम लोग पूरा इस वीडियो में चर्चा करेंगे। Employee code PF number is must. नमस्कार साथियों, Arjun Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ओपनिंग डेट कल से ही शुरू हुई है, कल रात से ही ये लिंक एक्टिवेट हुई है और लगभग 29 दिन 16 घंटा के लिए अभी लास्ट फाइनल बचा है। और क्लोजिंग डेट अगर बात किया जाए तो 24 अगस्त तक होगी, रात 12 बजे तक, लगभग तेईस बजकर उनसठ मिनट तक। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एक एक करके। चैनल पे नया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग को यहाँ पर से एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। देखिए GDC का हम लोग वेट कर ही रहे थे और जैसे कि एक महीना दिया था, 22 जुलाई से ये अपडेट दिया था, 21 अगस्त तक चलेगा, बट थोड़ा लेट हुआ है प्रोसेस। 25 जुलाई से 24 अगस्त तक ये चलेगा, ठीक है। और एक महीना का जो समय है उसमें आप लोग आराम से एप्लीकेशन को भरेंगे, फिल करेंगे, ठीक है। और जैसे कि आप लोग को पता है कि नोटिफिकेशन में 820 पोस्ट एएलपी का है, तो मैं एएलपी का एक बुक बताना चाहूँगा आप लोगों के लिए। तो एएलपी के दोस्तों अभी आप लोग को सबसे पहले क्या है, प्रैक्टिस सेट लगाना होगा, वो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का जो कि 2018 में फर्स्ट स्टेज का हुआ है। उसके लिए किरण पब्लिकेशन की बेस्ट बुक है, Solved Papers है, TCS का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर, जिसमें आप लोग को शिफ्ट वाइज 9 अगस्त से ये 31 अगस्त तक जितने एग्जाम्स हुए हैं, टोटल 3 शिफ्ट का ये पूरा इसमें आप लोग को मिलेगा। Question paper solve 30 sets मिलेगा, जिसमें आप देख सकते हैं ये फिजिक्स के क्वेश्चंस है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिजिक्स के क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस है दोस्तों। पूरा सेट वाइज आप लोग प्रैक्टिस करेंगे पर डे, एक एक सेट भी लगाएंगे तो काफ़ी सफिशिएंट है। और इसमें क्या है, जो आंसर है पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर व्याख्या सहित। तो ये बुक का मैं लिंक को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहाँ पर से देख सकते हैं। चलिए अब वीडियो को शुरू कर। तो यहाँ पर दोस्तों बिलासपुर जोन का जो कि 2 साल सर्विस मंगा है, सिर्फ यही हुआ है अभी तक जो है, बाकी अदर जोन वाले लोग इसको नहीं लिए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं 29 दिन 16 घंटा 1 मिनट 33 सेकंड बचा है। और how to apply आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देखिए कैसे स्टार्ट करना है। देखिए 3 प्रोसेस में ये फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा, 2 प्रोसेस में वैसे। देखिए click here to new registration, click here to upload documents, इतना में आप लोग का फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। अगर कुछ बाय the way गलती हो गई तो आप लोग उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। यहाँ पर click here to modify application में। तो देखिए click here to new registration में क्या क्या कैसे करना है। सबसे पहले जो मंगा है यहाँ पर एक और चीज़ दे दिया है, this GDC online application is only for regular employees of S C R, employees of other railway zones and other applicant are not eligible for this. Means क्या है दोस्तों, अगर आप लोग आ, ये सोच रहे थे कि GDC तो अब RRB सेंट्रलाइज्ड एजेंसी लेगी तो हम लोग किसी भी जोन में भर सकते हैं, लेकिन ऐसा अब ये प्रश्न नहीं उठेगा क्योंकि एक जोन कैंडिडेट्स एक ही जोन में रहेंगे और उसी जोन का GDC अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आ, दो साल का मिनिमम सर्विस जो मांगा था, है ना, और वो भी कब, उम्मीदवारों को एक जुलाई 2023 को एस का नियमित कर्मचारी होना चाहिए, है ना, न्यूनतम दो वर्ष तक। उससे पहले मतलब आप लोग का पी एफ नंबर बन जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं पी एफ नंबर हो गया और डेट ऑफ बर्थ हो गया, सेलेक्ट क्वालिफिकेशन ये सब डालेंगे और pay matrix level without M A C P, इसमें आप लोग का जैसे ग्रुप डी स्टाफ रहेंगे तो लेवल वन डालेंगे, टेक्नीशियन वगैरह रहेंगे टेक्नीशियन थर्ड तो लेवल टू डालेंगे, ए एल पी रहेंगे तो भी लेवल टू डालेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग अपना कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब दूसरा प्रोसेस। तो जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों तो आप लोग को एक रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगा और पासवर्ड मिल जाएगा, जिसके बाद आप नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे जिसमें आप लोग को डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग उस रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड के साथ लॉगिन करेंगे। उसके बाद जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेगा, जैसे कि आप लोग का टेंथ का लगेगा, ट्वेल्थ का लगेगा और ग्रेजुएशन का लगेगा और आईटीआई और डिप्लोमा का दोस्तों, साथ में अगर बी बी टेक किए हैं तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ फ़ोटो और आप लोग को क्या बोलते हैं साइन का, सिग्नेचर का आप लोग को डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना पड़ेगा। जितना भी आ, क्या बोलते हैं केबी में मंगा होगा, जैसे साइन का 20 से 25 के बी में मांगता है और फोटो का मैक्सिमम 150 से 200 के बी पे रहता है, उसको आप लोग देख लीजिएगा। ऑनलाइन इमेज को रिसाइज करने का रहता है दोस्तों, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो में अगर कुछ डाउट लगता है आप लोग को, फॉर्म भरने में कुछ दिक्कत होता है तो मैं और वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो वीडियो कैसे लगा ज़रूर कमेंट्स करें। आज के वीडियो में इतना ही। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।